सर्दियों के मौसम की शुरुआत के साथ ही पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी गुलाबी ठंड शुरू हो चुकी है। इसी के साथ ही विदेशी परिंदों की चहचहाहट से मेरठ के हस्तिनापुर सेंचुरी का इलाका भी गूंजने लगा है। गंगा के किनारे और हिमालय के तराई क्षेत्र समेत कई देशों से विदेशी पक्षी मेहमान बनकर हर साल सर्दियों के मौसम में यहाँ पर आकर अपना आशियाना बनाते हैं। इसी क्रम में विदेशी पक्षी हस्तिनापुर के सेंचुरी क्षेत्र में पहुंचना शुरू हो चुके हैं, जहां पर ये पक्षी मैटिंग कर अपना परिवार बढ़ाते हैं और लगभग चार महीने का वक्त बिताकर जब मौसम में गर्माहट आना शुरू हो जाती है तो अपने वतन को वापस लौट जाते हैं। हर साल इन विदेशी पक्षियों का आगमन सर्दियों की दस्तक के साथ होता था, लेकिन इस साल हस्तिनापुर सेंचुरी में समय से पहले विदेशी पक्षियों ने पहुंचना शुरू कर दिया है। डीएफओ मेरठ का कहना है कि यूरोप, अमेरिका, साइबेरिया, रूस समेत कई देशों से हजारों किलोमीटर का सफर तय कर ये विदेशी परिंदे यहाँ आते हैं, क्योंकि मेरठ हस्तिनापुर क्षेत्र में गंगा के किनारे काफी अच्छा वेटलैंड है, जहां पर विदेशी पक्षियों के लिए मौसम अनुकूल रहता है और इन्हें भरपूर भोजन भी मिलता है। हजारों किलोमीटर का सफर तय कर मेरठ से हस्तिनापुर सेंचुरी क्षेत्र में पहुंचने वाले इन पक्षियों में pied avocet, cotton teal, gadwall, mallard, northern swallow, northern pintail प्रमुख है।
ये बहुत सारे देशों से पक्षी माइग्रेशन करते हैं। मुख्यतः जो ठंडे इलाके जहाँ पे बर्फ़ बिल्कुल बहुत ज़्यादा हो जाती है जैसे कि यूरेशियन कंट्रीज़ के जो पोलर रीजन से आते हैं, रशिया के पार से भी आते हैं, रशिया के सेंट्रल एशिया से भी बर्ड्स आते हैं। डिफरेंट स्पीशीज़ बर्ड्स की होती हैं जो अलग अलग वेरिएशन माइग्रेशन करते हैं। तो एक देश से ना कह के बहुत यूरेशिया के जो ऊपर के कंट्रीज़ हैं, सभी कंट्रीज़ से यहाँ पे माइग्रेशन होता है। और ना केवल उत्तर भारत में, इवन ये सेंट्रल इंडिया तक उसको पार करके भी स्पीशीज़ कुछ आगे चली जाती है।
हस्तिनापुर वन्य जीव विहार की वादियों की प्राकृतिक छटा कुछ ऐसी है कि मेहमान परिंदों को हिमालय जैसी ऊंची चोटी भी इन्हें यहां आने से नहीं रोक पाती है। Bar headed geese, grey leg geese जैसे पक्षी चीन और रूस देशों में पाए जाते हैं। इन दिनों वहां अधिक ठंड पड़ने के कारण ये पक्षी यहां के लिए उड़ान भरते हैं। वहीं दूसरी ओर इनके आने से वन्य जीव विहार का प्राकृतिक सौंदर्य और भी अनुपम हो गया है। Punjab Kesari टीवी के लिए मेरठ से आदिल रहमान की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।